हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सबको SP TUBE में। दोस्तों मैं आज आप सबके लिए एक फिर से नई वीडियो लेकर आ गया हूं और इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सबको ये बताऊंगा कि अगर आपके पास एक realme का सेट है और कोई भी मॉडल है तो उसमें आप call recording कैसे स्टार्ट करेंगे। ठीक है, तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सबको realme के C2 के मॉडल में आपको call recording एक्टिवेट करके दिखाऊंगा, ठीक है, और आपको मैं दिखाऊंगा कि कैसे किया जाता है call recording एक्टिवेट, ठीक है।
तो दोस्तों
तो दोस्तों मैं आज सिखाऊंगा आप सबको कि automatic call recording कैसे सेट किया जाता है, ठीक है। तो आइए इस वीडियो के माध्यम से जानते हैं। दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि ये वीडियो कैसा रहा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट। दोस्तों सबसे पहले आपको कर, कि आपको अपने कॉन्टैक्ट लिस्ट में आ जाना है, ठीक है। आप अपने कॉन्टैक्ट में आ जाएंगे और यहाँ पे आने के बाद आप अपना यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक करेंगे, ठीक है। यहाँ पे देखिए एक सेटिंग का ऑप्शन दिया हुआ है, इस पे टैप करेंगे, ठीक है। तो इस पे आने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए आपको दिख रहा है call recording, ठीक है, आप टैप करेंगे, ठीक है, call recording पे, ठीक है।
यहाँ पे
यहाँ पे आने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे देखिए कि यहाँ पे लिखा है रिकॉर्ड ऑल कॉल्स, ठीक है। तीसरे नंबर पे लिखा है रिकॉर्ड ऑल कॉल्स, ठीक है। तो इस पे आप टैप करेंगे, ठीक है। तो दोस्तों ये देखिए ये हमारा रिकॉर्डिंग शुरू हो गया है, ठीक है, यानी रिकॉर्ड ऑल कॉल्स एक्टिव हो चुका है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ऑल कॉल रिकॉर्ड शुरू हो चुका है, यानी कि ऑल मतलब सभी कॉल रिकॉर्ड हो जाएगा हमारा, जो भी कॉल आएगा हमारे फ़ोन पे वो सारा रिकॉर्ड हो जाएगा, ठीक है।
और
यहाँ पे देखिए मैक्सिमम रिकॉर्डिंग्स, ठीक है, तो इस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं लिमिट, ठीक है, कि आपके फ़ोन में कितना कॉल रिकॉर्ड हो सकता है, ठीक है, एक हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार और नो लिमिट्स, ठीक है। तो यहाँ पे आप सेट कर लेंगे कि आपके फ़ोन में कितना कॉल रिकॉर्डिंग हो सकता है, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ से थोड़ा सा बैक करेंगे, पीछे की तरफ आएंगे और मैं आपको कॉल करके दिखा दे रहा हूँ कि क्या आपका कॉल रिकॉर्डिंग शुरू हुआ है या नहीं। दोस्तों यहाँ पे मैं किसी नंबर पे कॉल करूँगा, ठीक है, मैं कंपनी को कॉल डायल करके आप सबको दिखा दे रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मैं वन नाइन एट और यहाँ पे मैं डायल करूँगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे रिकॉर्डिंग के ऑप्शंस पे यहाँ पे देखिए सेकंड चलना शुरू हो गया है, यानी जब कॉल रिसीव हुआ तो यहाँ पे सेकंड चलना शुरू हो गया है, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों इसका मतलब है हमारा कॉल रिकॉर्डिंग शुरू हो चुका है ऑटोमेटिक, ठीक है। अगर हम इसको चाहें, कॉल रिकॉर्डिंग को रोकना चाहें तो हम यहीं से इसको डायरेक्ट रोक भी सकते हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे टैप करेंगे, ठीक है। ये देखिए हमारा कॉल रिकॉर्डिंग रुक गया और यहाँ पे सेव हो चुका है, ठीक है। जितना भी कॉल रिकॉर्ड हुआ है सारा सेव हो चुका है, ठीक है दोस्तों। और चाहे तो हम यहीं से इसको ऑन भी कर सकते हैं, ठीक है। कॉल लगा चुके हैं आप और आपका automatic call record नहीं है तो यहाँ से आप अपना कॉल रिकॉर्ड शुरू कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों।
और यहाँ
यहाँ से बंद भी कर सकते हैं। तो दोस्तों आइए इस वीडियो के माध्यम से देखते हैं कि हमारा कॉल जितना भी हमने रिकॉर्ड किया है वो रिकॉर्ड हुआ है कि नहीं, ठीक है। जो अभी अभी मैंने कॉल रिकॉर्ड किया है हुआ है कि नहीं हुआ है, ठीक है। तो दोस्तों कॉल को यहाँ से डिस्कनेक्ट कर दीजिएगा और आपको करना क्या है कि सबसे पहले आपको सेटिंग में आ जाना है, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे सेटिंग में आ जाएंगे, ठीक है। सेटिंग में आने के बाद यहाँ पे आपको call recording पे क्लिक कर देना है, ठीक है। यहाँ पे आने के बाद आपको व्यू, व्यू कॉल रिकॉर्डिंग्स पे क्लिक करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मैंने दोस्तों लास्ट में ये call recording किया था, ऑपरेटर कंप्लेंट नंबर, ठीक है, यानी ये कंपनी का नंबर है, ये ऑपरेटर कंप्लेंट नंबर पे कॉल किया था। और यहाँ पे देखिए आपको बारीकी से दिखा रहा हूँ मैं, ठीक है। आप देखिए कि यहाँ पे नौ सेकंड्स हमारा कॉल रिकॉर्ड हुआ है, ठीक है दोस्तों। आप यहाँ से देख सकते हैं, ये देखिए हमारा नौ सेकंड का कॉल रिकॉर्ड हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे आइए मैं आपको सुना दे रहा हूँ टैप करके कि क्या आवाज़ रिकॉर्ड हुआ है या नहीं हुआ है, ठीक है। तो इस पर क्लिक करेंगे तो आप देखिए सुन सकते हैं।
संबंधी रिपोर्ट दर्ज करने के लिए यूके के लिए अपना वैकल्पिक।
तो दोस्तों आप यहाँ पे सुन सकते हैं कि आपको call recording हुआ है या नहीं, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आप call recording सेट करना समझ गए होंगे। तो दोस्तों ये वीडियो आप सबको बहुत ही अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि ये वीडियो कैसा रहा। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।